हेलो, तो नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है Prisha IAS के ऑनलाइन एंड ऑफलाइन क्लास में। तो जैसा कि अभी BPSC का पेपर काफ़ी सफलतापूर्वक हुआ है और हमारे जितने भी ऑनलाइन ऑफलाइन स्टूडेंट जो हमसे पढ़ रहे थे, जो एसोसिएटेड थे, जुड़े हुए थे, उनका काफ़ी अच्छा पेपर हुआ है और वो मेंस इस बार लिख भी रहे हैं, ऐसा मुझे सभी बच्चों का जो मैसेज मुझे प्राप्त हुआ है। तो जैसा कि Sociology ऑप्शनल का बैच जो है उसका एडमिशन ओपन है, रजिस्ट्रेशन उसका ओपन है। आप उसके गुणवत्ता को आप हमारे यूट्यूब और जो हमारा ऐप है उस पर जो क्लासेज आ रही है आप देख सकते हैं। इस लेक्चर को शाह सर द्वारा लिया जाएगा, जो कि खुद एक IAS ऑफिसर है। सिक्स टाइम्स एग्जाम उन्होंने क्रैक किया है और Sociology से उनका मास्टर्स है और Sociology ऑप्शनल भी उनका रहा है। तो ये जो कोर्स है उन्हीं के द्वारा डिज़ाइन किया गया है, उन्हीं के द्वारा जो है आपको डिलीवर किया जाएगा। उसके लेक्चर आने स्टार्ट हो चुके हैं, रजिस्ट्रेशन ओपन है। जल्द से जल्द आप, अगर आप सिक्सटी एट्थ ऑफ BPSC मेंस के लिए एलिजिबल है, लिख रहे हैं, तो आपको Sociology ऑप्शनल के लिए बैच ये परचेस करना चाहिए। इस बैच की खासियत ये है कि आपको एकदम filter content to the point आपको कंटेंट मिलेगा जो कि आपके पेपर के लिए रेलिवेंट होगा। जो लेटेस्ट पैटर्न डिज़ाइन किया गया है उस लेटेस्ट पैटर्न के हिसाब से ही इसके रिलेटेड टेस्ट सीरीज भी आपको प्रोवाइड की जाएगी। तो इस बैच में इनरोल हुई है, फ्लैगशिप प्रोग्राम है ये और बहुत बेहतरीन बैच है। दूसरा, इसमें और क्या क्या है, आपको जो भी स्टैंडर्ड बुक है वो आपको बता दिया जाएगा कि कौन कौन से स्टैंडर्ड बुक्स आपको पढ़ने हैं। ठीक है, जो भी बुक्स है आपको नोट्स मिल जाएगा। नोट्स एकदम टू द पॉइंट होगा, to the point crisp notes होगा, वही बातें लिखी जाएंगी जो रिलेवेंट आपके लिए होगा। ठीक है, तो एक तो ये बैच का एडमिशन ओपन है, आप ले सकते हैं। आपको जो प्रैक्टिस सेट है, क्वेश्चन प्रैक्टिस सेट, वो भी आपको मिलेगा। क्वेश्चन प्रैक्टिस सेट ये भी आपको मिलेगा। लेक्चर वाइज भी आपको मिल जाएगा, टॉपिक वाइज जैसे जैसे कवर होगा वो भी मिलेगा। इस कोर्स को काफ़ी बेहतरीन तरीके से डिज़ाइन किया गया है और अब इस कोर्स में एनरोल होकर अपना जो सिलेक्शन है वो सुनिश्चित करिए। आप इधर उधर भटकने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप Prisha IAS का ऐप डाउनलोड करिए, वहाँ Sociology सेक्शन में जाइए, वहाँ पे डेमो क्लासेस अवेलेबल है, आप उसको देखिए, नोट्स को पढ़िए और अपने आप को समझिए कि कितना बेहतरीन ये कंटेंट अवेलेबल है। बात करें अगर हम, this lecture is for BPSC as well as also UPSC. UPSC optional के लिए भी ओपन है, तो UPSC प्लस यूपी पीसीएस ये दोनों के लिए ही Sociology ऑप्शनल का बैच ओपन है। इन दोनों एग्जाम के लिए जो Sociology का बैच है वो इसका एडमिशन जो है ओपन है। आप इस इनमें बड़ी सेपरेट बैच है, ठीक है, अलग से इसको डिज़ाइन किया गया है। दो अलग अलग बैचेज हैं, आप एक ही बैच में एनरोल नहीं हो सकते क्योंकि दोनों का पैटर्न अलग है। BPSC में पैटर्न अलग है और UPSC और यूपीपीसीएस में पैटर्न सेम है, तो इसके लिए हमने एक अलग से बैच, डेडिकेटेड बैच बनाया है।
तो आप ये पर्दा कर दो, तो पर्दा जो है ना जोड़ दो ताकि वो ठीक है। तो आप इन बैचेस में इनरोल हो सकते हैं। साथ ही साथ बात करें अगर हम BPSC के लिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हमारे इस बार BPSC 68 मेंस लिख रहे हैं, तो इसके लिए जो है आपका ऐसे जो ऐसे बैच है, ऐसे बैच है, इसको भी शाह सर द्वारा लिया जा रहा है। शाह सर द्वारा जो है इसको कोऑर्डिनेट किया जा रहा है, मेंटरशिप दिया जा रहा है, ठीक है, मेंटरशिप दिया जा रहा है by Shah sir, by IAS officer, IAS officer Shah sir. Shah sir द्वारा जो है ऐसे का जो बैच है वो आपको दिया जा रहा है और द बेस्ट बैच है आपका। आपको आंसर जो भी ऐसे लिखने की जो टेक्निक है, जो, जो टूल्स है, किस तरह से आप सोच सकते हो। जैसे अगर आपने वीडियो देखा होगा तो वहाँ पे चेयरमैन साहब ने कहा था कि बच्चे रट के आंसर लिख देते हैं ऐसे, और जब रट के लिख देते हैं तो उसमें नंबर नहीं मिलता, क्योंकि उनका खुद का, अ, बौद्धिक विकास कुछ नहीं हुआ है इसका, वो अपने दिमाग का यूज़ नहीं कर रहे हैं, उन्होंने कहीं से क्वेश्चन बैंक लिया, रट दिया, उस पर लिख दिया। तो हम कुछ ऐसा क्वेश्चन फ्रेम करेंगे जिसमें बच्चा अपना खुद का दिमाग लगा के सोच के बताए, और वो जो खुद का 360 डिग्री जो एनालिटिकल डेवलपमेंट जो हम बात करते हैं, जो हमारा थॉट प्रोसेस है, वो Prisha IAS द्वारा डेवलप किया जा रहा है। तो आप ऐसे वाले बैच में एनरोल हो जाइए, तो बहुत बेहतरीन बेहतरीन बैच आपके लिए लाया गया है। अगला नोटिफिकेशन ये है कि यूपी पीसीएस, यूपी पीसीएस का जो भी मेंस का रिजल्ट आया उसमें बहुत सारे हमारे पढ़ाए गए बच्चे, मेंटरशिप किए हुए बच्चे, उन्होंने मेंस सफलतापूर्वक निकाल लिया। पचास फिफ्टी प्लस का आंकड़ा भी मुझे मिला है कि फिफ्टी प्लस बच्चों ने जो है वो पीसीएस 2022 का जो पेपर हुआ उसको उत्तीर्ण कर लिया और इंटरव्यू के लिए वो इंटरव्यू दे रहे हैं। एक हज़ार समथिंग बच्चे शॉर्ट लिस्ट हुए, साढ़े तीन सौ आसपास सीट थी, तो काफ़ी अच्छा रेशियो है। और ऑल द बेस्ट उन सभी बच्चों को जिन बच्चों ने सफलतापूर्वक मेंस निकाला है। उनके लिए हमारा interview guidance programme, interview IGP interview guidance programme 2022 उनके लिए लॉन्च किया गया है। ये ऑनलाइन भी है। ऑनलाइन के लिए आपको आ, हमारे ऐप पर डाउनलोड करना पड़ेगा। और ऑनलाइन जो भी गूगल मीट या, या हमारे ऐप में इनबिल्ट सिस्टम है, आप ऐप के थ्रू आप हो सकते हैं। इनबिल्ट सिस्टम है, हम आपको वहाँ से ऑनलाइन आपको मेंटरशिप सिखा देंगे कि कैसे आपको क्या ड्रेस कोड पहनना है, कौन-कौन से मिनिमम टॉपिक हैं जो आपको पढ़ लेना चाहिए इन बचे हुए दिनों में, इंटरव्यू स्टार्ट होने वाला है, ताकि आप इंटरव्यू से आप आपकी जो डर है इंटरव्यू पैनल के सामने वो ख़त्म हो सके। जो हिज, जो डर होता है, जो एंग्जाइटी होती है, उस एंग्जाइटी को कैसे ओवरकम करें उसके बारे में सारी ऑनलाइन में आपको बता देंगे। ऑफलाइन के लिए आपको, ऑफलाइन की बात करें तो ऑफलाइन के लिए आपको करोल बाग हमारा जो सेंटर है राजेंद्र नगर मेट्रो स्टेशन के पास दिल्ली में, वहाँ आना पड़ेगा। वहाँ पे आपको इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम प्रोवाइड कर दी जाएगी। और ये इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम जो बनाया गया है ये सारे IAS officer, retired IAS officer और ब्यूरोक्रेट द्वारा जो है बनाया गया। अगर आपको डेटा आकर आपको देखना है कि कौन-कौन से IAS ऑफिसर होंगे जो इंटरव्यू पैनल में होंगे, उसके लिए आपको W W Prisha I S PrishaIAS.com website पे आप जाएंगे, आपको सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। द पैनल फॉर इंटरव्यू, जो भी पैनल है IAS ऑफिसर द्वारा सेलेक्टेड IAS ऑफिसर जो ऑलरेडी अपने जीवन का 20 से 22 साल सर्विस दे चुके हैं, रिटायर्ड, उनके द्वारा ये पैनल बनाया गया है। तो आपको निश्चिंत रहिए, आपको कोई, अ, दो राय नहीं है कि आपको इससे बेहतर पैनल नहीं मिलेगा। बेहतरीन पैनल है और आपका वन टू वन मेंटरशिप किया जाएगा, आपकी वीकनेस को आइडेंटिफाई किया जाएगा, एक आपको चार्ट बना के दिया जाएगा, आप उस चार्ट के ऊपर आपके वीकनेस और आपकी स्ट्रेंथ लिखी जाएगी, आपको उस पर काम करना होगा। We will work along with you, हम आपके साथ रहेंगे कि कैसे आपको ट्रेन करना है। देखिए, बहुत क्रूशल होता है इंटरव्यू, कुछ नंबर से आप फाइनलिस्ट में हो जाएंगे, कुछ नंबर से बाहर रह जाएं, इसलिए जुड़िए Prisha IAS से और अपने जो सपनों का जो भी आपने एम किया है, सपना जो देखा है, उसको हमारे साथ अचीव करिए। अगली अनाउंसमेंट, अगला है कि यूपीपीसीएस, यूपीपीसीएस 2023, इसके लिए prelims, prelims batch admission is open. Prelims batch का एडमिशन ओपन है, जिसमें आपको 4 महीने में, 4 मंथ में आपको प्रीलिम्स की पूरी तैयारी कराई जाएगी। प्रीलिम्स की पूरी तैयारी कराई जाएगी, आपको इसमें एमसीक्यू प्रैक्टिस कराई जाएगी, साथ ही साथ इसमें 20 टेस्ट आपको जीएस के दिए जाएंगे, 10 टेस्ट आपको सीसैट के दिए जाएंगे, ठीक है, 20 टेस्ट और 10, ये सारा दो, ये टेस्ट सीरीज जो है ये शाह सर द्वारा बनाया गया टेस्ट है, जो कि बेस्ट होगा ये आपके लिए, शाह सर द्वारा बनाया गया टेस्ट है। साथ ही साथ आपको जितने भी पी वाई बी क्यू आज तक हो चुके हैं 20 ईयर के, 20 साल के पी वाई बी क्यू आपको सॉल्व कराया जाएगा क्लास के अंदर ही। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों अवेलेबल है, ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन दोनों ही मोड में, दोनों ही मोड में एडमिशन ओपन है, ऑनलाइन और ऑफलाइन। ये आप हमारे वेब और हमारे ऐप से देख सकते हैं। उसकी जो भी, अ, रजिस्ट्रेशन डेट है वो जल्द ही क्लोज कर दी जाएगी, ठीक है, क्योंकि हम ज़्यादा बैच नहीं बनाएंगे, बैच हमारा एक ही रहेगा टिल सिलेक्शन, तो बैच हम लोग एक ही रखेंगे और हम ज़्यादा, अ, हम क्राउड भी रखेंगे, बैच की स्ट्रेंथ भी छोटी रहेगी ताकि मैक्सिमम बच्चे को हम पर्सनली मेंटरशिप कर सकें, ठीक है। और हाँ, इतना ही है, इतना ही आज का अनाउंसमेंट था। इसके बाद जो है, अ, एनसीईआरटी की जो बैच चल रही है उसमें ज्योग्राफी जो हम कल कंटिन्यू नहीं कर पाए थे ड्यू टू टेक्निकल इशू, आज ज्योग्राफी को हम आगे बढ़ाएंगे, तो बने रहेगा। 2 मिनट में हम ज्योग्राफी क्लास लेके आते हैं। Have a nice day, take care, signing off Anuj sir.